Hello and welcome friends, मेरे YouTube channel Desi Chulha with Saroj में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चिकन चंगेजी की recipe शेयर करने जा रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज चिकन बनकर के तैयार होता है, थोड़ी सी मेहनत के साथ। तो आइए देख लेते हैं हम इसको किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर मैंने सवा किलो चिकन ले लिया है, इसको मैंने धोकर के अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। ये मैंने सवा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, दो छोटा चम्मच नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें ऐड करें। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर है, एक बड़ा चम्मच भर करके चाट मसाला डालेंगे, एक बड़ा चम्मच भर करके कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें एक नींबू का रस भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, डेढ़ कप के करीब ये दही है, इसको हमने फेंट लिया है और ये वेट में 300 ग्राम के करीब है। इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए, हम इसको इतनी अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि सारे मसाले हर एक बोटी के ऊपर बहुत अच्छे से मिल जाएं। यहाँ पर हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे और ढाई बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे ताकि हर एक बोटी पर मसाला अच्छे से मिल जाए। और अगर हमारे पास टाइम है तो हम इसको आधे घंटे के लिए कम से कम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अगर टाइम नहीं है तो हम साथ-साथ भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको रख देती हूँ, तब तक मैं आगे की तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं एक पैन चढ़ा दूँगी गैस के ऊपर और उसमें एक करछी सरसों का ऑयल डाला है मैंने। इसको गर्म होने के बाद मैं इसमें ये चार मीडियम साइज़ की प्याज हैं, इनको मैंने इस तरह से काट लिया है और इसको इस तेल में ऐड कर दूँगी। ये देखिए, तेल के अंदर इसको भूनूंगी मैं। ये प्याज हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है, हमें ब्राउन नहीं करनी है, सिर्फ तब तक भूननी है जब तक इनका पानी ना ख़त्म हो जाए और ये सॉफ्ट ना हो जाए। यहाँ पर मैं दस बारह काजू डाल दूँगी। अगर आपके पास हैं काजू तो फ्रेंड्स ज़रूर डालिए, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, इनको अच्छे से भूनूंगी ताकि प्याज सॉफ्ट हो जाए। इस प्याज को भुनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें ये मीडियम साइज़ के चार टमाटर हैं जिनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, बारीक बारीक काट लिया है, इनको भी इसमें ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से मिलाऊंगी और इसको तब तक भूनूंगी जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए, इसको मैं इस तरह से चलाऊंगी।
और इसको हमें कम से कम चार पाँच मिनट के लिए भुनना है ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए और साथ में प्याज भी सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से भुन जाए। ये देखिए ये देखिए यहाँ पर ये बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इनको किसी प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैं इस प्लेट में इसको निकाल लूँगी और इसको ठंडा होने के बाद मिक्सी में पीस लेंगे। अब हम पैन को दोबारा से चलाएंगे गैस के ऊपर और इसमें मैं एक करछी से थोड़ा सा कम मैंने ऑयल डाला है, ये सरसों का ऑयल है और इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन है उसको मैं फ्राई करूँगी। ये देखिए, तो इसको हमें इतना शैलो फ्राई करना है कि इसके ऊपर थोड़े से ब्राउन ब्राउन स्पॉट्स आ जाएं, ब्राउन ब्राउन निशान आ जाएं। ये देखिए, ये देखिए हम सारे पीसों को पलट देंगे। अब दूसरी साइड से हम इसको इसी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए इसके ऊपर बहुत अच्छा कलर आ गया है एक साइड में। अब मैं पलट कर दूसरी साइड भी इसको अच्छे से सेक लूँगी। ये देखिए ये हमारा चिकन बहुत अच्छे से भुन गया है। ये देखिए इसके ऊपर बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दूसरा बैच भी इसमें तैयार कर लेंगे। ये देखिए ये मेरा दूसरा बैच है, वो भी बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे और एक साइड में इसको रख देंगे। यहाँ पर हम कढ़ाई लेंगे और उसमें आधा करछी के करीब ऑयल डालेंगे। यहाँ पर ऑयल की मात्रा आप थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, मैंने ऑयल इसमें सिर्फ आधी करछी ऐड किया है। ये देखिए इसमें मैं एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालूंगी और उसको थोड़ा सा भूनूंगी। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए, ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, एक चम्मच भर करके इसमें ये डालेंगे। ये एक बड़ा चम्मच है। इससे फ्रेंड्स इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि ये मसाला जले ना। पानी मैं उसी बर्तन में ले रही हूँ जिसमें मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया था। और इस मसाले को थोड़ा सा भूनेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। ये देखिए मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करेंगे। यहाँ पर दो चम्मच पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। एक चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक हम पहले भी ऐड कर चुके हैं, इसलिए हम थोड़ा ध्यान से नमक को डालेंगे और इन मसालों को फिर से भूनेंगे। ये देखिए करछी चलाते हुए इस तरह से भूनेंगे कि ऑयल इसका सेपरेट हो जाए। ये देखिए ये मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें जो मैरिनेट किया हुआ हमारा चिकन था उसका थोड़ा सा मसाला मेरा बचा हुआ है, उसको मैं इसी में ऐड कर दूंगी। ये देखिए।
इसको चलाएंगे और इसको चलाते हुए थोड़ी देर भुनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए, यहाँ पर मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच भर करके कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसको ज़रूर ऐड करें। ये देखिए, अब हम इसमें जो हमने प्याज टमाटर हमारा मसाला था उसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। अब हम इसको ऐड कर देंगे। ये देखिए, इसको भी चलाते हुए भूनेंगे। अब हम इसको चलाते हुए कम से कम सात आठ मिनट तक भूनेंगे जब तक कि ऑयल थोड़ा सा सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ऑयल ऊपर आ चुका है और इसमें मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं किया था। अगर आप ज़्यादा ऐड करेंगे ऑयल तो थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल आपको नज़र आएगा। तो हम इस टाइम पर इसमें ये चिकन ऐड कर देंगे। ये देखिए, और इस, इसका हम सारा मसाला इसमें अच्छे से पहुंच करके डाल देंगे। ये देखिए, अब इसको अच्छे से चलाएंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बन करके तैयार होता है फ्रेंड्स। थोड़ी सी मेहनत इसमें करनी पड़ती है और उसके बाद ये बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी चिकन बन करके तैयार हो जाता है। यहाँ पर हम ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर एक छोटा कटोरी पानी ऐड किया है। ये देखिए, ये पकते हुए थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा, तो मैं इसमें एक कटोरी पानी ही ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, अब इसको हम पका पकने के लिए छोड़ देंगे कम से कम आठ दस मिनट के लिए। ये देखिए, ये देखिए हमारे चिकन को पकते हुए सात आठ मिनट हो गए हैं और ये बहुत अच्छे से पक करके तैयार है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया देखने में ये लग रहा है। बस मन कर रहा है कि फटाफट से इसको खा ले। इतनी अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। ये देखिए, अब ये बहुत अच्छे से बन करके तैयार है। ये देखिए ग्रेवी देखिए आप इसकी, देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी बन करके तैयार। अब हम इसमें धुआं लगाएंगे फ्रेंड्स। ये बन करके तैयार है। इसके अंदर हम एक कटोरी रख देंगे और दूसरी गैस पर हमने एक कोयला दहका लिया था।
देखिए, और उसको हम कटोरी के अंदर रख देंगे और उसके ऊपर बटर या देसी घी कुछ भी डालेंगे। मैंने यहाँ पर देसी घी यूज़ किया है, पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे और उसके बाद हम कटोरी को निकाल करके एक साइड में रख देंगे। ये देखिए हमारा धुआँ ख़त्म हो चुका है और हमारी कितनी बढ़िया सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है। ये देखिए, इसकी खुशबू हम बता नहीं सकते आपको। अब हम इसमें सात आठ हरी मिर्च ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, इसको आप अच्छे से चलाएंगे और इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए गैस बंद करके ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसको आपको सर्व करके दिखाते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया और कितनी टेस्टी ये सब्ज़ी देखने में लग रही है और खाने में इससे ज़्यादा टेस्टी थी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली recipe के साथ। Thank you for watching, bye bye and take care.